नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वह Brazil में होने वाले अगले G20 शिखर सम्मेलन में सार्थक चर्चा को लेकर आशान्वित हैं, जिसने पिछले वर्ष भारत की अध्यक्षता में इस समूह के लिए अपना एजेंडा तय किया था। मोदी ने Nigeria, Brazil और Guyana की अपनी पांच दिवसीय यात्रा पर रवाना होने से पहले एक बयान में यह टिप्पणी की। प्रधानमंत्री का पहला गंतव्य Nigeria होगा, जहां से वह Brazil जाएंगे। प्रधानमंत्री ने कहा, Brazil में मैं ट्रोइका सदस्य के रूप में 19वें G20 शिखर सम्मेलन में भाग लूंगा। पिछले वर्ष भारत की सफल अध्यक्षता ने G20 को लोगों का G20 बना दिया तथा ग्लोबल साउथ की प्राथमिकताओं को इसके एजेंडे में शामिल करा दिया। हम आपको बता दें कि मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन 18 और 19 नवंबर को रियो डी जेनेरियो में होने वाले इस सम्मेलन में भाग लेने वाले नेताओं में शामिल हैं। भारत Brazil और दक्षिण अफ्रीका के साथ G20 Troika का हिस्सा है। हम आपको बता दें कि जब किसी संगठन का कोई मुख्यालय नहीं होता है तथा उसका जिम्मा पिछले, वर्तमान और अगले अध्यक्ष देश पर होता है, तब ये देश ट्रोइका कहलाते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा, इस वर्ष Brazil ने भारत की विरासत को आगे बढ़ाया है। मैं एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य के अपने दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए सार्थक चर्चा की आशा करता हूं। उन्होंने कहा, मैं इस अवसर का उपयोग कई अन्य नेताओं के साथ द्विपक्षीय सहयोग को आगे बढ़ाने पर विचारों का आदान प्रदान करने के लिए भी करूंगा। हम आपको बता दें कि 55 देशों के अफ्रीकी संघ को G20 में स्थायी सदस्य के रूप में शामिल करने और यूक्रेन संघर्ष पर गहरे मतभेद के बावजूद नेताओं का घोषणा पत्र जारी करने में कामयाबी हासिल करने को लेकर पिछले साल भारत की अध्यक्षता में हुए G20 सम्मेलन को मील के पत्थर के रूप में देखा गया था। Nigeria की अपनी यात्रा के बारे में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि यह हमारी रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने का अवसर होगा, जो लोकतंत्र और बहुलतावाद में साझा विश्वास पर आधारित है। प्रधानमंत्री नाइजीरियाई राष्ट्रपति बोला अहमद टिनुबू के निमंत्रण पर 16 और 17 नवंबर के दौरान Nigeria की यात्रा पर रहेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, पश्चिम अफ्रीकी क्षेत्र में हमारे घनिष्ठ साझेदार Nigeria की यह मेरी पहली यात्रा होगी। उन्होंने कहा, मैं भारतीय समुदाय और Nigeria के मित्रों के साथ मुलाकात को लेकर भी आशान्वित हूं, जिन्होंने हिंदी में मुझे स्वागत संदेश भेजे हैं। अपनी इस यात्रा के तीसरे पड़ाव में प्रधानमंत्री मोदी 19 और 20 नवंबर को Guyana में होंगे। वह Guyana के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली के निमंत्रण पर वहां जा रहे हैं। यह पिछले 50 वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली Guyana यात्रा होगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, साझी धरोहर, संस्कृति और मूल्यों पर आधारित अपने विशिष्ट संबंधों को रणनीतिक दिशा देने के लिए हम विचारों का आदान प्रदान करेंगे। उन्होंने कहा, मैं सबसे पुराने भारतीय प्रवासी समुदायों में से एक के प्रति भी अपना सम्मान अर्पित करूंगा, जो एक साल से भी पहले वहां चले गए थे। उन्होंने कहा, मैं उनकी संसद को संबोधित करते हुए उनके लोकतंत्र से जुड़ूंगा। बहरहाल, आइए देखते हैं प्रधानमंत्री के स्वागत की झलकियां और प्रतिक्रियाएं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।